गोपीगंज कोतवाली पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर राजमार्ग के कठौता मोड़ पर घेराबंदी करके ट्रक में लदे 27 पशुओं को बरामद कर लिया है। ये सभी गोवंश वध के लिए जा रहे थे, तभी मुखबिर की सूचना पर पहुँची पुलिस ने ये कार्रवाई की है। हालाँकि भनक लगते ही ट्रक चालक मौके से फरार हो गया है। बताया जाता है कि पुलिस को सूचना मिली कि पशु तस्कर ट्रक का नंबर बदलकर वध के लिए भारी मात्रा में गोवंश को ट्रक से ले जा रहे हैं। तभी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ट्रक को कब्जे में ले लिया है। ट्रक में सत्ताईस गोवंश लदे हुए थे, जो सभी वध के लिए जा रहे थे। हालाँकि सूचना पाकर चालक मौके से फरार हो गया है। पुलिस ट्रक सहित गोवंश को कब्जे में लेकर कोतवाली ले गई है और अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मामले की जाँच पड़ताल शुरू कर दी है। भदोही जिले की यातायात पुलिस द्वारा इन दिनों जनपद में यातायात माह चलाया जा रहा है। इस दौरान यातायात पुलिस विभाग द्वारा जगह जगह वाहन चेकिंग अभियान चलाकर यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों पर कार्रवाई की जा रही है, उनका चालान काटा जा रहा है और लोगों को यातायात नियमों की जानकारी दी जा रही है। रविवार को यातायात प्रभारी शशिकांत यादव, क्षेत्राधिकारी रामलखन मिश्रा के साथ वाहनों की तलाशी लेने के लिए भदोही शहर की सड़कों पर उतरे और यातायात नियमों का पालन न करने वाले तीन सौ इक्यावन वाहन चालकों का चालान काटा गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, भदोही शहर के इंदिरा मिल चौराहे पर पुलिस की टीम लगी हुई है। यातायात नियमों का पालन न करने वाले वाहन चालकों पर कार्रवाई की जा रही है। लोगों को यातायात नियमों की जानकारी दी जा रही है। इस दौरान तीन सौ इक्यावन लोगों पर कार्रवाई की गई है, इनका चालान काटा गया है। भदोही जिले की गंगा घाटों पर इन दिनों ओवरलोडेड नाव चलाई जा रही है। चंद रुपयों के लालच में आकर नाव संचालक लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे हैं। इस लापरवाही भरे मंजर पर जिले के किसी जिम्मेदार अधिकारियों का ध्यान नहीं पड़ रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, रामपुर गंगा घाट पर एक नाव पर गंगा पार करने के लिए इतनी बड़ी संख्या में लोग सवार हुए हैं। लोगों के साथ साथ दोपहिया वाहनों को भी नाव पर लादा जा रहा है। ऐसे में इनकी थोड़ी सी लापरवाही कभी भी भारी पड़ सकती है, लेकिन जनपद के किसी जिम्मेदार अधिकारियों का ध्यान नहीं पड़ रहा है। औराई तहसील क्षेत्र के विक्रमपुर में रविवार को किसानों ने प्रदर्शन किया है। किसानों ने कहा कि जल्द ही खेतों में अगर जमा पानी को निकालवाने की कोई व्यवस्था नहीं हुई तो किसान सड़क पर उतरने को बाध्य होंगे। आपको बताते चले कि औराई तहसील क्षेत्र के विक्रमपुर, महाराजगंज, बसंतापुर समेत कई गांवों के सैकड़ों एकड़ खेत में बारिश का पानी जमा हुआ है। खेतों में जल निकासी की कोई व्यवस्था न होने से धान की तैयार फसल बर्बाद हो रही है। वहीं दूसरी तरफ गेहूँ की बुआई पर भी संकट मंडराने लगा है। किसानों ने जनपद के जिम्मेदार अधिकारियों का ध्यान आकर्षित कराते हुए अविलंब समस्या से निदान दिलाए जाने की मांग की है। बताते चले कि औराई तहसील क्षेत्र सहित suriyawan इलाके के मौजूदा कनकपुर, दानूपुर जैसे गांवों में लगभग 50 बीघे धान की फसल बारिश के पानी से घिरा हुआ है, जिससे जिसके चलते किसानों की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं।